यानि यहाँ पर कॉंग्रेस गडबंदन से अपने आपको एकदम अलग करते नजर आ रही है है यहाँ पर हमारे साथ राजनेती क्वैसे सग्य मौजूद है एक मिस्रा जी आप से जानना चाहेंगे सर जिस हिसाब से आज एक सुत्रों के हवाले से ख़वार आई है कि उत्तर बहुत फर्क पड़ेगा उसके पहले मैं एक बता दूँ भारती राजनीत में एक बहुत जवर्जस्त परिवर्तन हो रहा है इस पेसली गडबंदन ओर्येंटेट जो राजनीती होती थी देखे इसको ऐसे समझी है नेचर चेंज हो रहा है गडबंदन का इसके पहले तक ज या नहीं आई है अब यह दो चीजे हैं इसमें देखे या तो हो सकता है समाजवादी पार्टी और बस्पा इन दोनों ने केवल इस्टेट लेबल पे अपना फैदा देखा महा गडबंदन की बात नहीं की कि भाई पहले अपनी जान बचाओ दूसरा एक टर्म होता है पोल प्रेमिनिस्टर चुल ले सेकंड ऑप्शन जो मैंने बताया कि हर स्टेट में जो जो पार्टियां मजबूत होंगी वह गडबंधन कर लेंगी क्योंकि बाई हुक और बाई कुक सारी पार्टियों को जीत मतलब सबका अंतिम लक्ष होता है अल्टीमेट गोल कि मुझे चु में जो गडबंधन है मतबंधन का अभीस्ट तरीका यानि बोट पाने का अभीस्ट तरीका गडबंधन है इसमें बड़ा पावर होता है मतलब बहुत शक्ति होती है इसमें अगर यह होता है तो 101 परसंट बीजेपी को इसको मैनेज करने में या पुराना रिकॉर्ड मेंट यहाजी के लिए अधी बार बार प्रो एक्टिव हो करके पूरे बढ़ परयास कर रहे थे मैङावती जी उतनी अग्रेसिव नहीं अब इसके पीछे भी रीजन है अखिलेश यादो की पार्टी के अंदर जो ये दो तीन पार्ट में बढ़ गई उसके कारण समाजवादी पार्टी जो है बहुत कमजोर हो गई है इनका वोट बैंक बढ़ गया है अब जरूरत अखिलेश यादो की है मैं तो ये बोलना हूँगा कि जैसे डूपते को तिनका का सहरा कांग्रेस के साथ इन्हों ने गड़ बंधन कर लिया और इन्होंने एक कहावत है ने कि जैसे छाज का जला हुआ जो है दूद भी दूद का जला हुआ चाज भी फूख फूख के पीता है तो अब ये कांग्रेस के साथ नहीं कहीं नहीं कर रहे तो कहीं कांग्रेस और विपक्ष भी इस चीज के लिए निश्चिन्थ है या उन्होंने मन बना लिया है कि अब की बार हम गडबंधन इस तरीके से बनाएंगे और अखले श्यादों के लिए गड़ बंधन करना समाजबादी पार्टी के लिए ज्यादा जरूरी है क्योंकि वो कमजोर हैं बनस्पत या इनकें प्रीजन अफ मयावती के लेकिन इसमें दोनों का जबर्जस फैदा होगा आप राजनीति को काफी सालों से देखते आ रहे हैं आप से जानना चाहेंगे यह जो आज गड़बंधन हुई है उससे कॉंग्रेस को क्या फर्क पड़ेगा क्योंकि 2007 में यही गड़बंधन हुई थी कॉंग्रेस और सपा के साथ लेकिन ऐसा क्या इस बार अलग रहा कि कॉं कि किसके साथ मुझे फायदा होगा और नुकसान होगा यूपी में कॉंग्रेस की पर्फार्मेंस लगातार कमजोर रही है तो कोई भी पार्टी आप यह देखिए रिस्क नहीं लेगा चुनाओ के टाइम टाइम पे यही एक रीजन है कि अखिलेश यादों चाहते तो उन् से ग्रूप यह पार्टियां एक हो जाती है जो दुर वीरोदी थे आप यह देखिए नितीश कुमार जी चुनाओ उन्हों ने जीता जो है इनके लालू यादों के साथ लड़के और बाद में बीजेपी के साथ आ गए अपने पॉलिटिकल गेन के लिए पॉलिटिकल फाय होना चाहता है जो उनको जो मतलब उनका टार्गेट दिला दे जो उनको पार लगा दे और कहीं न कहीं कॉंग्रेस के लिए यह चीज है कि कॉंग्रेस में फेथ नहीं है अखिलेश यादो या मयावती का इसलिए वो लोग कॉंग्रेस को एप्रोच नहीं कर रहे हैं यानि स सिसाब से उन्होंने अपनी अलग पार्टी बनाई काफी जंग हुआ था उत्तर प्रदेश में चाचा भतीजा के बीच में अब जो बाबु है यानि अखिलेश यादो वो जाके बुआ से मिल लिए तो क्या फर्क पड़ेगा उत्तर प्रदेश की राजनीते पर इस चाचा भ मुखनेता थे यह तभी संभव है जब मुलायम सिंह यादो जी लीड रोल में आये तो उनके लिए शिवपाल यादो तो सब चीज त्याक सकते हैं इतनी वहमनस इतनी दूरी बढ़ गई है कि उन्होंने अपनी नई पार्टी बना ली हर जगह से जो है उन्होंने प्रचार कर दिया candidate उन्होंने ढूंड लिये हैं तो यह पॉस्बिल नहीं है कि वह अपनी सारी कवायत को छोड़ करके वह भी अखलेश के कारण यह जगड़ा हुआ था कि अखलेश यादो के साथ आ जाए यानि वह समर्पड कर दे यह तभी संभव है जब मुलायम सिंह यादो को सा समाजवादी पार्टी के लोग मिल करके ले आए वहां पर शुपाल यादो आ सकते हैं और वह सारी की सारी चीजों को छोड़ करके त्याग करके एक बार एक बार वह फिर से आ सकते हैं लेकिन मुझे यह यह संभव नहीं लगता है इसके चांसिस बहुत काम है तो मुझे य के साथ चाहते तो शुपाल यादों भी कर सकते थे अप्रोच या मयावती कर सकती थी लेकिन वह पुरानी कुछ ऐसी चीजें हैं जिसके कारण वह नहीं कर सकते हैं दूरियां अभी मयावती और शुपाल यादों में बनी हुई है तो वह नहीं होगा और शुपाल यादों लग लग बाटेंगे साय 십ाटीस साथी सी्टों पर बात हो रही है अवसे 37 सीट अगर होगा तो दोनों से आगर देखा जाता तो जितनी सीटें है सपोग 84 यो पचासी सीटें तो अगर आप ये देखेंगे तो कितने सारे कंडिडेट को दोनों उससे मिलता मौका लेकिन अब आधे लोगों को मौका नहीं मिलेगा तो बिपक्ष यानी की बीजेपी ये एक कर सकती है कि अगर यहीं कंडिडेट जिनको टिकट नहीं मिला चाहे समाजवादी पार्टी या बसपा से क्या वो लोग अपनी जिन्दगी भर की कमाई या नेतागिरी को ये त्याक करने के लिए तयार होंगे कहीं वो निर्दली खड़े हो गए कहीं बीजेपी ने उनको तोड़ करके अपने फेवर में कर लिया तो ये एक बहुत बड़ा फैक्टर बन जाएगा और बीजेपी ऐसा क पॉफिट का भी काम कर सकता है बिलकुल कर सकता है देखिए अगर बीजेपी ने इस स्टेटजी में काम कर दिया मैं बोलता हूं आधे ऐसे नेता समाजवादी पार्टी के और बसपा के जिनको टिकट नहीं मिला उसमें से कुछ लोग भी अगर बीजेपी के साथ चले गए निर्दली खड़े हो गए या कन्विंसिंग कुछ ऐसा कर दिया लोकल इंफ्लूएंस तो उन्हीं का है न अगर उनके लोकल समर्थक वो अपने लोकल नेता के साथ मिल गया तो जितने वोट बैंक पे उनका इंफ्लूएंस है और अगर पांस-दस परसंट का भी गेम जो है तो यह गड़बंधन फैल भी हो सकता है यह इनके लिए एक बहुत बड़ा इस गड़बंधन के लिए सबसे बड़ा चैलेंज यही है कि जो आधे लोगों को टिकट नहीं मिलेगा क्या वो उस भावना से त्याग करके और इस तरीके से अपने पार्टी के लीडर के साथ ज ना ली अब अलग हो गया तो 4-5 परसन वोट तो काटेंगे ने क्योंकि उनका भी तो यादव वोट बैंक या जो इनका वोट बैंक है ट्रीशनल उस पर तो उनका इंफ्लूएंस है ना जब इंफ्लूएंस है तो हारे जीते उनके कुछ फिक्स वोटर है वो उनको वोट द सकते हैं देखिए यह इस चीज की जबर्जस तासंका है अब कोई कंडिडेट अगर इस्तीफा क्यों देता है इस पेसलिए अगर सावित्री भाई फुले की हम बात करें तो अपने परसनल गेन प्रॉफिट अनलास को पॉलिट केल वो देखते हैं तो ऐसे में वो ऐसे जग से ही लड़ना है तो यूपी में एक ही अफसान है सफा बस्पा तो में भी में भी पॉस्बिल कि उनके पास कोई विकल्प ही नहीं है अगर वो बीजेपी में वापस नहीं जाती है तो सफा बस्पा को ही वो सेलेक्ट करेंगी क्योंकि जीत के चांसे सबसे जादा वहीं पे वो शीवपाल याद हो या किसी और तीसरी पार्टी के साथ चले जाए यहां पर कॉंग्रेस का खहना है कि यहां पर उत्तरप्रदेश के घडबंदन में कॉंग्रेस भी सामिल होगी एके मिस्टरा जी आप से जानना चाहेंगे आई दिन लोगों का आरोफ है कि कॉंग्रेस जमीनी राजनीती नहीं करती है जिसके वाज़े से कॉंग्रेस का जो है सुप्रा साफ होता दिख रहा है उत्तरप्रदेश से और भी देश के कही राज्यों से क्या आपको लगता है इस बार के लोग सभा चुनाओ में कॉंग्रेस कितनी सीटों पर सिमट सकती है पिछले ब भाग गयाज मैं देखें मैं आपको बताओं यूपी वैसे भी लोग सभा के लिए बड़ा इंपॉर्टेंट है और कॉंग्रेस की तो पूरी प्रिस्ट भूमी अलहाबाद यूपी से जुड़ी हुई है नहरू जी से लेके जो फूलपूर से लड़ते थे इनका इतिहास ह है और जो पार्टी या जो आदमी अपने जड़ से उखड़ जाता है उसको कहीं शरण नहीं मिलती है तो मैं बोलना चाहता हूं कि कॉंग्रेस वापस यूपी में काम करें इसको अभी भी इनके लिए बहुत अच्छा है सबसे ज़्यादा नेशनल लेबल पे अगर इसको है तो बीजेपी के बाद जो है कॉंग्रेस को ही है अगर वो रिवाइब कर पाए अपने आपको तब लेकिन सवाल यह होता है कि दो सीटे तो शियोर है उसके पीछे रीजन यह है कि लोग सभा चुनाओं में कोई भी जीते लेकिन भारती जो मद्दाता होता है उसका लगा है बाहर किसी की भी सरकार बनें उस सीट पर यह जीतेंगे बाकी के सीटों पर देखा जाए तो मुझे ऐसा नहीं लगता है कि कॉंग्रेस का कोई बहुत स्कॉप इस्पेसली यूपी से मुझे नहीं लगता है कुछ ऐसे दो चार सीटे अगर कहीं से यह आ जाए गडबंध में शामिल कर रहे हैं क्या लगता है अगर गडबंधन होता है मा गडबंधन यूपी में अगर होता है तो लोग सभा में कितने सीटे आ सकती है नहीं देखे अगर सपा बसपा का देखा जाए तो डेफिनिटली मैं यह बोलूँगा कि बीजेपी को बहुत नुक्सान पहु कि लग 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 अगर आप समझेंगे जैसे पिछली पास साइध इनका सेवेंटी सेवेंटी सीटे आई थी ना तो हंडेड औन परसंट अगर यह देखा जाए तो इनको 20-25 सीटों का यह नहीं का देखा जाए तो 25-30 सीटों का इनका नुकसान होना जो है लाजम है वही प्रिंस्पल यहां पर काम कर रहा है और यह बहुत स्ट्रॉंग होगा एकसेप्ट दो तीन चैलेंज़ अगर यह मैनेज कर ले जो मैंने बोला कि आधे लोगों को टिकट नहीं मिलेगा तो वह जो इस्टैबलिस नेता है सपा और बसपा के वह कहां जाएंगे अगर पान साल में नेचुरल ग्लेमर अट्रेक्शन जो होता है वो किसी भी पार्टी का हो खतम होता है तो यह बीजेपी के साथ भी हुआ है जो इनका एक लहर थी उस वक्त जो मोदी की थी उसमें डेफिनेटली हुए हर पार्टी के साथ होता है हर फेमस आदमी के साथ होता है उ वाद होता है टेस्ट होता है उसको चेंज करना चाहती है पांच साल में देखिए अभी जैसे राजस्थान का इलेक्शन हुआ खुद बीजेपी वाले बोल रहे थे भाई वहां एंटी इंकंबेंसी होती है वहां का नियम है की प्रक्रिया है कि पांच साल के बाद जो है सरका को पॉलिटिकल पार्टी और वोटर के बीच के बांडिंग को मेंटेन रखना पांच साल तक बड़ा मुश्किल होता है वो नेचुरल हवास होता है नेचुरल वे में वो डिग्रेड होता है ये चीज बीजेपी के साथ हो रही है कोई और पार्टी होती तो उसके साथ भी ह यह बताया जा सकता है, इसलिए मैं बोल रहा हूं कि अभी टाइम है, बहुत नियो नेटल लेवेल पर यह इन लिम्बो है, जितनी भी डेवलम्मेंट हो रही है, चेंज हो रहा है, इन लिम्बो यानि कि इन प्रोसेस है यह, थोड़ा सा वेट करिये, कुछ दिनों के बाद य क्लियर हो जाएगा, सारी पार्टियों के लोगों को जरा आने दीजिए सामने कुल के, क्या बोल रहे हैं, क्या एजंडा बना रहे हैं, क्या इनकी ओफरिंग है, वो देखने के बाद यह पता चल जाएगा, बड़े आराम से पता चल जाएगा कि कौन कितनी सीटे ले जाए क्या उनकी ओफरिंग टॉझीबए भी जागी ऑ़त है जाएगा कि मेंएगा कि घएगा। कि कित अर्फशने के सामने के सावब की और क का चल जाएगा । झाल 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 झाल